हेलो फ्रेंड्स, आइसक्रीम तो आपने बहुत खाई होगी, लेकिन घर पर बनी बहुत ही कम चीज़ों से मार्केट जैसी आइसक्रीम आपने कभी नहीं खाई होगी। आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ without whip cream, without cornflour, बिल्कुल मार्केट जैसी
बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही क्रीमी टेक्सचर वाली आइसक्रीम की रेसिपी। फ्रेंड्स, अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो आज के बाद आपको आइसक्रीम बनाने में कभी कोई परेशानी नहीं होगी। तो हाय एवरीवन, मैं हूँ लक्ष्मी, मेरे चैनल पर आप सबका स्वागत है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। आइसक्रीम बनाने के लिए आपको लेना है एक पेन और इसमें डालेंगे दूध। फ्रेंड्स, मैंने अभी पेन को गैस पर नहीं चढ़ाया है, मैंने अभी नीचे ही रखा है। तो मैंने यहाँ पे दूध लिया है और दूध मैंने दो कप लिया है, वज़न से ये आधा लीटर है। तो फ्रेंड्स, ध्यान देने वाली बात, आपको यहाँ पे फुल क्रीम दूध का ही यूज करना है। दूध फुल क्रीम नहीं होने पर आइसक्रीम अच्छी नहीं जमती है। तो गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे और पेन को चढ़ा देते हैं। तो सबसे पहले दो चम्मच दूध हम अलग रख लेंगे। तो आपको ध्यान ये रखना है कि ठंडा दूध ही आपको लेना है। आप चाहे तो आधे घंटे के लिए फ्रिज में दूध को रख सकते हैं। तो गैस का फ्लेम हाई पर कर देंगे और दूध में उबाल आने देंगे। तो फ्रेंड्स, दूध को हमें बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है। तो आप देख सकते हैं दूध में उबाल आ चुका है। तो अब हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। तो चीनी आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं चार चम्मच चीनी डाल रही हूँ। तो चीनी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा मीठा भी आइसक्रीम अच्छा नहीं लगता है। तो चार चम्मच मैं चीनी डाल रही हूँ, जो इनफ है। और चीनी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। फ्रेंड्स, गर्मी का मौसम है और आइसक्रीम खाना तो सबको बहुत ही पसंद पड़ता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप घर के चीज़ों से आइसक्रीम बनाना चाहते हैं तो मैंने मटका कुल्फ़ी की रेसिपी शेयर की है, जो कि बहुत कम चीज़ों से बनके तैयार हो जाती है। अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो मैं लिंक डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से चेक कर सकते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, चीनी अच्छे से घुल चुकी है। तो गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे। जब तक चीनी दूध में पकती है तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। और यहाँ फ्रेंड्स, दूध में हम डालेंगे दो चम्मच भर करके कस्टर्ड पाउडर। ये पाउडर मैंने वनीला फ्लेवर का लिया है, जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है। इसको देखिए अच्छे से मिक्स करना है और दूध ठंडा होगा तभी अच्छे से मिक्स होगा। और अगर गर्म दूध में आप कस्टर्ड पाउडर को घोलते हैं तो उसमें गुठलियाँ होने लगती हैं। तो इस वजह से ठंडे दूध में ही आपको कस्टर्ड पाउडर को घोलना है। फ्रेंड्स, आप कस्टर्ड पाउडर के जगह चाहें तो दो चम्मच अरारोट का पाउडर भी डाल सकते हैं। अगर वो नहीं है तो दो चम्मच आप कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं। इसी तरीके से आपको उसको घोल लेना है। देख सकते हैं बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं है।
फ्रेंड्स, अगर आप इतना झंझट नहीं करना चाहते हैं, बिना गैस जलाए ही अगर आप बनाना चाहते हैं तो मैंने बिना गैस जलाए ही आइसक्रीम की रेसिपी शेयर की है। अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो मैं लिंक डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से चेक कर सकते हैं। तो देखिए अच्छे से कस्टर्ड पाउडर घुल चुका है। तो अब दूध देख लेते हैं, दूध का क्या हाल है।
तो देखिए गैस का फ्लेम मैंने बिल्कुल लो कर दिया था और देख सकते हैं दूध बिल्कुल भी नहीं जला है। तो अब हम थोड़ा-थोड़ा करके कस्टर्ड वाला दूध इसमें डालेंगे। एक साथ आपको बिल्कुल भी नहीं डालना है और जैसे ही डालेंगे आपको कंटिन्यू इसको चलाना पड़ेगा, नहीं तो इसमें गुठलियाँ होने लगती हैं। तो एक साथ आप कभी भी कस्टर्ड पाउडर को दूध में ना डालें, नहीं तो ये तुरंत ही वो जमने लगता है। तो इस वजह से एक से दो चम्मच करके इस तरह से आप डालते जाएं। फिर से आप एक से दो चम्मच इसमें डालें और फिर से इसको कंटिन्यू चलाएं। तो देखिए दो चम्मच डालेंगे और इसको लगातार चलाएंगे। जब भी आप कस्टर्ड वाला दूध इसमें डाल रहे हैं तो ध्यान आपको ये रखना है कि गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दें और लो फ्लेम में ही आपको दूध को डालना है। और फिर से हम डालेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो आपको कभी भी आइसक्रीम बनाने में परेशानी नहीं होने वाली है। और आप देखेंगे जैसे ही मैं इसमें दूध डालते जा रही हूँ, दूध बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा होते जा रहा है। मैंने इसे पंद्रह से बीस सेकेंड ही चलाया है और मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए दूध कितना गाढ़ा हो गया है। ये देखिए कस्टर्ड को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना होता है, ये बहुत ही जल्दी गाढ़ा हो जाता है। तो देखिए फिर से जो बचा हुआ था मैंने डाल दिया है और इसे पाँच से सात मिनट ही आपको पकाना है, उससे भी कम समय फ्रेंड्स लगेगा पकाने में। और ये दूध आप देखेंगे बहुत ही जल्दी गाढ़ा हो जाएगा। मैं आपको दूध दिखा देती हूँ फ्रेंड्स पहले। ये देखिए आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं हुआ है। तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात, आपको कैसे पता चलेगा कि आपको दूध को कितना पकाना है। तो फ्रेंड्स अभी मैं थोड़ा देर और दूध को पका लेती हूँ। तो आपको इसे तब तक पकाना है जब तक कि चम्मच में आप देखेंगे दूध की कोटिंग नहीं हो जाती है। तो फिर से मैं दिखा रही हूँ, ये देखिए आप देख सकते हैं दूध की कोटिंग हो गई है। तो इससे ज़्यादा अब आपको नहीं पकाना है। गैस का फ्लेम ऑफ कर दें और इसे आपको लगातार चलाते हुए ठंडा करना है। तो आप देखेंगे जैसे जैसे ये ठंडा होते जाएगा दूध अपने आप ही गाढ़ा होते चले जाएगा। तो इसको बीच में आपको रोकना नहीं है और इसी तरीके से देखिए हिलाते हुए ही आपको ठंडा करना है। तो देख सकते हैं दूध बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा हो गया है। तो जब ये ठंडा हो जाए अच्छे से तब आपको लेना है यहाँ पर एक मिक्सी का जार। फ्रेंड्स अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर है तो आप बीटर मशीन ले सकते हैं, लेकिन सबके पास बीटर मशीन नहीं होता है, तो इस वजह से मैं आपको मिक्सी के जार में बना करके दिखाने वाली हूँ। तो देखिए ठंडा होने के बाद दूध को हम मिक्सी के जार में डाल देते हैं।
और आपको अगर फ्रेंड्स Whipping Cream लेना है तो आप यहाँ पे Whipping Cream ले सकते हैं, नहीं तो आप इसके जगह पर घर की मलाई ले सकते हैं। जो घर की फ्रेश मलाई होती है वो आपको दो चम्मच भर करके लेना है, आपको कोई भी Whipping Cream की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर आपको ध्यान देने वाली बात कि आपको मलाई ठंडी बिल्कुल भी नहीं लेनी है, रूम टेम्परेचर का ही आपको लेना है, क्योंकि ठंडी मलाई अगर आप बीट करेंगे तो उससे मक्खन निकल जाएगा। तो इस वजह से, और देखिए ढक्कन लगा करके हम इसको एक मिनट के लिए चला लेते हैं। और बीट करने के बाद देख सकते हैं कितनी झाग है इसमें, बहुत ही एयर भर गई है। तो फ्रेंड्स इसके बाद आपको लेना है कोई सा भी एक डब्बा, अगर इस तरह का आपके पास डब्बा है तो वो ले सकते हैं, नहीं तो फ्रेंड्स टिफ़िन बॉक्स तो सबके पास होता है, बच्चों का जो टिफ़िन बॉक्स होता है वो तो सबके पास होता है, वो आप ले सकते हैं। तो देखिए मैं टिफ़िन बॉक्स में ही सारा जो भी मिक्सचर है ये इसमें डाल देती हूँ। और देखिए पूरा भर गया है। और इसके बाद आपको इसमें ढक्कन लगा देना है। तो फ्रेंड्स ढक्कन आपको ध्यान रखना है कि बिल्कुल टाइट लॉक वाला ही होना चाहिए। तो इसको लॉक कर देते हैं और इसको एक घंटे के लिए हम फ्रीजर में रहने देते हैं। तो एक घंटे के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स एक घंटा हो चुका है और इसमें देख सकते हैं कितने सारे बबल्स हैं। और एक घंटे में ही मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए कितना ये अच्छे से सेट हो चुका है। देखिए अच्छे से जम गया है। तो फिर से अब आपको लेना है एक मिक्सी का जार और इसमें फिर से हम एक बार इसको बीट करेंगे। इससे क्या होगा फ्रेंड्स कि बिल्कुल मार्केट जैसी आपकी आइसक्रीम बन करके तैयार होगी, बिल्कुल क्रीमी, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट। इसमें डालने के बाद आप इसके ऊपर पॉलीथीन की एक लेयर लगा सकते हैं। उसके बाद आप ढक्कन को लगाएं। अगर आपका ढक्कन अच्छे से लॉक लग जाता है तो फिर आपको कोई भी पॉलीथीन डालने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसे सात से आठ घंटे के लिए फ्रीजर में रख देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स सात से आठ घंटा हो गया है और देखिए बहुत ही अच्छे से आइसक्रीम जम गया है। तो यहाँ पर मैं एक छोटा सा चम्मच ले रही हूँ और इसकी सहायता से मैं आपको निकाल करके दिखा रही हूँ। तो देखिए बहुत ही ईजिली ये निकल जाता है। और देखिए बहुत ही क्रीमी और सॉफ्ट आइसक्रीम हमारी बन करके तैयार हो चुकी है। फ्रेंड्स आप इसके ऊपर चाहे तो कोई भी ड्राई फ्रूट से गार्निशिंग कर सकते हैं। मैं इसके ऊपर टूटी फ्रूटी से गार्निशिंग कर रही हूँ। तो लीजिए बहुत ही टेस्टी बिल्कुल मार्केट जैसी क्रीमी सॉफ्ट आइसक्रीम बन करके तैयार है। फ्रेंड्स आप एक बार इसे ट्राई ज़रूर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली आइसक्रीम बन करके तैयार हुई है, बिल्कुल मार्केट जैसी बहुत ही सॉफ्ट और क्रीमी आइसक्रीम। फ्रेंड्स मैं आपको नज़दीक से दिखाती हूँ, देखिए कोई कह सकता है बिना Whipping Cream के ही बहुत ही टेस्टी आइसक्रीम बन करके तैयार हुई है।
बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली आइसक्रीम। फ्रेंड्स, आप एक बार इसे ट्राई ज़रूर करें और आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और इसी तरह का इजी वीडियो देखने के लिए बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें। मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।